अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to authentic Indian cook and vlogs YouTube channel. आज हम इस वीडियो में शेयर करेंगे fresh seasonal leafy vegetables beans किस तरह से store कर कर रख सकते हैं एट टू टेन डेज़ के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल पर जो नए फ्रेंड्स हैं, अभी तक subscribe ना किया हो तो subscribe कर दीजिए बेल आइकॉन के साथ। अगर आप बेल को क्लिक करोगे तो मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेंगी। तो यहाँ पर मेरे पास है कुछ leafyvegetables जैसे channasaag जिसे चने की भाजी कहते हैं, सोया अम्बाड़े की भाजी जिसे sorrelleaves कहते हैं, methi की भाजी, springonions, थोड़े beans भी हैं। ये सभी seasonalvegetables. इसे store करने के लिए पहले हम इनके leaves अलग करेंगे टहनियों से। चने की भाजी के, अम्बाड़े की भाजी के springonions भी हम कट कर कर साफ़ कर कर इन सभी भाजियों को अच्छे से वॉश कर लेंगे दो से तीन बार। वॉश करने के बाद घर में फ़ैन के नीचे ही सुखा लें। सुखाने के बाद हम इसे वेजिटेबल बॉक्स, वेजिटेबल बैग्स में या फिर प्लास्टिक कंटेनर्स बॉक्सेस जो होते हैं उसमें हम डालकर store कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने सभी leafyvegetables और beans जैसे सेम की फली, beans की फली होती है, सभी कट कर लिया है। वन वीक टेन डेज़ के लिए ये इजी होता है store कर कर रखे तो कुकिंग के लिए। वर्किंग वुमेंस जो होते हैं, जो बिज़ी वुमेंस होते हैं, झटपट फ्रिज में से निकाले और जल्दी कुकिंग कर ले। तो है ना ये यूज़फुल tips और ये सभी रेसिपीज़ मैं अपने चैनल पर आने वाले वीडियोस में शेयर करने वाली हूँ। मेरे चैनल से जुड़े रहिए सभी अच्छे अच्छे leafyvegetables हेल्थी रेसिपीज़ वॉच करने के लिए। इस तरह से कंटेनर में रख लें, आपके लिए बहुत ही इजी होगा। तो है ना फ्रेंड्स ये यूज़फुल tips और हेल्पफुल वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो like कीजिए, share कीजिए, मेरे चैनल को subscribe करके रखिए बेल आइकॉन के साथ। फिर मिलेंगे हम एक नई टेस्टी हेल्थी रेसिपी के साथ। अब हमें इजाज़त दीजिए। इस तरह से store कर कर रखिए फ्रेश seasonalvegetables. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय।